मेरे साथ आरफा खानम है और जिस तरह से कनाटका में महिला पतकार की हत्या हुई है उसको लेकर बहुत बुस्टा आया पतकारों में क्या लग रहा है उनको अपनी जान प् grants इसले चुकानी पड़ी कियोंकि फूरा बात कर रही थे वह फ्रो फब्लिक पतकार कर रही थे वह बिढ़ फशोचार ? और सब को पता है कौन किस तरफ आज यह डर जो है अब होटा है आज वो दस्टावेज हमारे सामने हैं गौरी Κज़ के शॅध के तौर पर उन्हें दिन, रात, सुभा, शाम, उनकी जान को खत्रा है, उनकी माल को खत्रा है, उनकी परिवार को खत्रा है, इस खत्रे के साथ हमें रहकर पत्तकारिता करनी होगी, और इतना आप इस बात कर ध्यान रखिए कि दो तरह से पत्तकारिता भारत में होगी, गौली लंकेश से कि हैं जाहlez जांएसवार्ण ब्रॉटी को शेए और चशाना है बहुत सारे लोग सेंसर्षिब करेंगे बहुत सारी लोग अपने के Até ओप छिया आप इस तरह की पत्रकारड़ मुह घठा करती हैं बहुत शर्म हान्हें है केहते हिमें मुझे आज मुझे डर लग रहा है अभी तक मुझे लगता था कि यह जो कुछ लोग है इसे बातनाम का जो विचार वो ज्यादा बड़ा है वो मजबूत है वह ज्यादा मजबूट है वह ज्यादा ताकत पर है लेकिन आज ऐसा लगता है कि इन थोड़े ही लोगों ने पूरे भारत पे भारत नाम की विचार पर और भार्तियों की मानसिक्ता पर कब्जा कर लिया है। जो अभी भी सवाल उठा रहा है इसलिए अगर हम सब सवाल उठाएंगे तो किसी एक को मरने की जुरुत नहीं पड़ेगी क्योंकि इतना चोटा हो गया है कि आउट्स्टेंड होता है यह उभर के आ जाता है और इसलिए गौरी लंकेश को मरना पड़ता है प्रो जो प्रो ग को तो आप कुछ लोगों को थोड़े बहुत के लिए बेवकुभ बना सकते हैं सारे लोगों को सारे वक्त के लिय назвantly बच异ा सकते हैं वाइन में ठिलाई हो रही है या साफ सा आप मुझसे हमानों चाहते हैं तो यह बन सक्राइब से पत्रकार को ने चाहिए जो विचारधारा के नाम पर हत्या हो रही है इसके क्या उपाए है और कैसे बचा जाए इससे और इसके लिए कौन जुमेबार है यह बहुत मुश्किल सवाल है और शायद इसका कोई एक जवाब नहीं हो सकता मुझे लगता है जिस एक ता कि आप बात कर रहे हैं वो तो समभ नहीं है पत्रकारिता दो खेमों में बढ़ चुकी है प्रो गव्मेंट और एंटी गव अभी इसमें कोई तालमेल की गुझाईश नहीं लगती मुझे लगता है जो पत्रकार सच की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं वो उन खत्रों को जानते हुए कि उनके साथ क्या खत्रे हैं उस खत्रे को जानते हुए आगे बढ़ना होगा सरकार से डिमैंड करनी होगी एक प्रेशर ग्रूप बनाना होगा इन ही पत्रकारों जो राइट फुल पत्रकार हैं जो सच की बात कर रहे हैं इसके अलावा कोई चारा नहीं है हमें जो डिमोक्रिटिक इंस्टिशन हैं हमारी अदालते हैं हमारे पास इंडस्टिकेटिव एजिंसी इन सब पर हमें इंका समान करना है और इन पर विश्वास करना है इनी के साथ आगे बढ़ना है मतलब एक और मैं पता नहीं सवाल को आप कैसे लेंगे मतलब आगर आप सच्चे पत्रकार है तो आपकी हत्या होगी दो धरे में खुद भी बटे हुए हैं अब यह आपको तै करना है कि जिसकी हत्या हो रही है वह ज्यादा सही पत्रकार था या जिसको गोधी मीडिया कहते हैं हालात बहुत बुरे हो गए हैं लेकिन इससे रास्ते भी बनेंगे लेकिन किसी भी देमोकर्टिक सिस्टम में हत हत्या को जायज नहीं ठाड़ाया सकता सहमती है समती के लिए अपनी जगह है लेकिन जिस तरह से आए दिन घीरतंत बनकर हत्याय हो रही है विचार धारा के लिए अगर आप इसके आज भी समर्थन करते हैं और आज भी समर्थक बने हुए हैं तो कल बारी आपती है शम्मु